नमस्कार, सलाम। NewsClick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। आज हम बात करेंगे नए संदर्भों में भारत की परमाणु नीति की। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं NewsClick के एडिटर इन चीफ प्रबीर पुरकायस्थ जी। प्रबीर जी, आपका स्वागत है। हमारे रक्षा मंत्री ने, राजनाथ सिंह जी ने बयान दिया है कि परमाणु हथियार पहले ना इस्तेमाल करने की हमारी नीति बदल भी सकती है। इसका क्या मतलब है और इस बयान को कितना गंभीर समझा जाए?
देखिए, दूसरी बार <clears throat> NDA की रक्षा मंत्री ये चीज़ कह रहे हैं। पहले बार पहले पर्रिकर साहब ने 2016 में ये कही थी। उस वक्त सरकार की तरफ से बयान आया था कि उनकी निजी राय है, ये सरकार की पॉलिसी नहीं है। इस बार ऐसा कोई आया नहीं है राय, और लग रहा है कि BJP के अंदर ये बात चल रही है कि नो फर्स्ट यूज़ से हम मुकर जाए। ये नो फर्स्ट यूज़ की जो बात है कि पहला हम वार नहीं करेंगे नाभिकीय अस्त्रों से, Nuclear weapon से, ये जो बात है ये इसलिए भी आती है कि PAKISTAN हमेशा कहा है कि हम कमज़ोर मुल्क हैं, हिंदुस्तान के पास ज़्यादा सैन्य है, उनके पास ज़्यादा सामरिक शक्ति है, इसीलिए अगर हमारे अस्तित्व ख़तरे में पड़ता है तो हम पहले भी इसका नो फर्स्ट यूज़ हम नहीं मानेंगे, हम यूज़ कर सकते हैं। पर उन्होंने पहले ये कहा था कि PAKISTAN की अस्तित्व अगर ख़तरे में है तभी हम नाभिकीय अस्त्र को इस्तेमाल करेंगे। और यह चीज़ अब उनसे वो भी हट रहे हैं ये कह के कि आप सामरिक लड़ाई जब होगी, आमने सामने लड़ाई होगी, तो जिसको कहते हैं टैक्टिकल बैटलफील्ड वेपन्स, कि कमज़ोर नाभिकीय अस्त्रों का इस्तेमाल करना, स्मॉल न्यूक्लियर बॉम्ब्स के इस्तेमाल करना, ये बात भी PAKISTAN कहना शुरू किया। आज अमेरिका भी ये कहता है। इसलिए न्यूक्लियर जंग का खतरा दुनिया में बढ़ रहा है।
नहीं, मैं इसमें कह रहा था कि PAKISTAN कहता है तो एक बार समझ में आता है कि वो छोटा मुल्क है, कमज़ोर मुल्क है।
इसमें हाँ,
एक बड़ा मुल्क, एक शक्तिशाली मुल्क हम अपने को कहते हैं, उसकी एक जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। तो हमने अब तक ये NFU यानी नो फर्स्ट यूज़ ये नीति अपनाए रखी। क्या रक्षा मंत्री भी कोई निजी राय होती है कभी रक्षा मंत्री की, जैसे पर्रिकर साहब ने कहा या राजनाथ? और आपको मैं याद दिलाऊं, अप्रैल में चुनाव के दौरान राजस्थान में ही बाड़मेर में हमारे प्रधानमंत्री ने आ, कहा था सभा में, जनसभा में, कि हमने ये परमाणु अस्त्र कोई दिवाली के लिए नहीं रखे हैं। तो इतनी गंभीर बात।
तो ये जो ये जो बातें हैं ये साफ दर्शाता है कि अंदरूनी कुछ बातें BJP के अंदर चल रही है नो फर्स्ट यूज से हटने का।
जी।
ये ये तो दिख रहा है। ये हमको ये नहीं समझना चाहिए कि पर्रिकर साहब ने अपने ही वक्तव्य रखा था। BJP के अंदर लग रहा है कि ये बात है जो ट्रंप भी कभी कभी कहता है किस लिए रखा है, इस्तेमाल तो कभी कभी होना चाहिए। तो एक दुनिया में जो माहौल बदल रहा है इसका एक हवा लग रहा है इनके अंदर भी पहुंच रही है। सवाल यह है कि जो आपने कहा इतनी बड़ी सामरिक शक्ति हमारी PAKISTAN से कहीं ज़्यादा है, तो इसीलिए हमें ये चीज़ हम कहना शुरू करें, ये लगता है कि जंग का खतरा बढ़ाता है, क्योंकि PAKISTAN हमको कब्जा नहीं कर सकता, हमको हमारे ऊपर कोई हावी नहीं हो सकता है। हम जब बांग्लादेश के ऊपर जंग हुई थी तो PAKISTAN एक हिसाब से विखंडित हो गया था। तो ये सब तो हिंदुस्तान की सामरिक शक्ति का भी परिचय है। इसीलिए छोटे मुल्कों का हमेशा बड़े मुल्क से एक बात रहती है कि एक नाभिकीय अस्त्र Nuclear weapons अगर रहे तो बचाव है, जो नॉर्थ कोरिया भी अमेरिका के खिलाफ सोचता है, और पर नॉर्थ कोरिया भी नो फर्स्ट यूज़ कहना शुरू कर दिया है। तो ये जो विपरीत हवा चल रही है इस पे हिंदुस्तान भी इस वक्त शामिल हो रही, ये बहुत ही खतरनाक हवा है।
तो क्या ये पूरा पॉलिसी चेंज जो आप कह रहे हैं, आ, क्या हम आक्रामक मुल्क बन रहे हैं? और जैसे एक बहुत बड़ा जनमानस और इस तरह से ये चीज़ नरेशन ये दिया भी गया कि हम इसराइल की तरह एक आक्रामक और पहले अपना कोई भी वार करने के लिए तैयार रहें, और जिस तरह पुलवामा, बाल बालाकोट और फिर ये, तो क्या इसमें एक खतरा वाकई में ये परमाणु युद्ध का है या ये सिर्फ बयान तक है? आप क्या सोच रहे हैं?
देखिए, आक्रामक मुल्क जो नीति के रूप में अपनाने की बात हो रही है ये तो बहुत दिन से चल रही है। सर्जिकल स्ट्राइक हो, बालाकोट हो, वो उसको दर्शाता है। सवाल मेरे लिए ये है कि नाभिकीय अस्त्र के इस्तेमाल या खतरा, ये अलग किस्म के खतरे हैं। तो अब इसको एक नॉर्मल वॉर के तरह मत लीजिए, नॉर्मल हमले के तरह मत लीजिए। दो न्यूक्लियर मुल्क जब आमने सामने खड़े होते हैं और जिसमें कोई फासला नहीं है, मतलब यहाँ से अगर मिसाइल उड़ेगा या वहाँ से मिसाइल उड़ेगा तो पाँच सात मिनट के अंदर वो लैंड करता है। और अगर सचमुच उसका Nuclear weapons होते हैं, आपका वार्निंग टाइम सिर्फ फाइव टू सेवन मिनट्स होता है। ये निर्णय करना कि नाभिकीय अस्त्र है, न्यूक्लियर बॉम्ब इसमें है या नहीं है, तो ये पाँच सात मिनट के अंदर आपको जवाब देना है नहीं, ये ये करना पड़ता, डिसाइड करना पड़ता। इसका मतलब न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड जिसे कहते हैं वो बहुत कम है और हिंदुस्तान और PAKISTAN के बीच में न के बराबर है। रशिया और अमेरिका सोच लीजिए, उसकी सात आठ हज़ार मील की फासला है, इसीलिए एक दूसरे के वार करने के लिए इतना एक वार्निंग मिलता था। उस वक्त अमेरिका का पोजीशन था नो फर्स्ट यूज हम नहीं देंगे क्योंकि यूरोप पे रशिया हमला कर सकती है और रशिया सामरिक रूप में यूरोप के अंदर ज़्यादा शक्तिशाली मुल्क है।
नो फर्स्ट यूज से रशिया हटी 1993 में, जब उनको लगा कि अमेरिका नेटो फोर्सेस उनके बॉर्डर में पहुंच रहा है।
जी।
तो इसीलिए इस संदर्भ में जो नो फर्स्ट यूज बदलता है, रशिया ने पहले, सोवियत यूनियन ने ये नो फर्स्ट यूज कहा था, चीन ने कहा था, और इस वक्त रशिया उससे वापस गई है। किसके वजह से मैंने बताया। हिंदुस्तान इसीलिए कहा था कि हिंदुस्तान का समझ है कि हम शक्तिशाली मुल्क है, हमारे लिए PAKISTAN खतरा नहीं है। PAKISTAN सही या गलत में उनका ख्याल यह है हिंदुस्तान उनके अस्तित्व के लिए खतरा है। तो यहाँ पर नो फर्स्ट यूज हिंदुस्तान भी अगर मुकर जाता है इससे, तो नाभिकीय वॉर का, न्यूक्लियर वॉर का सचमुच खतरा बहुत बढ़ता है और न्यूक्लियर वॉर का बहुत भयानक परिस्थिति है।
जी, मैं वहीं आ रहा था कि हमने किताबों में पढ़ा है कि सेकंड वर्ल्ड वार के दौरान सन 45 में जब जापान के Hiroshima नागासाकी पर बम गिरे वो, और इसको सत्तर पिछहत्तर पिछहत्तर साल हो गए हैं आज, उसके बाद तो कितना हम ए, ए, बम मतलब इस टेक्नोलॉजी में कितना डेवलपमेंट हुआ है, तो आज कितने बड़े बम हैं, और आप कह भी रहे हैं कि भारत और PAKISTAN के बीच दूरी एक ही सीमा है लगभग।
ये ये कोई साम
तो अगर ऐसा कभी नौबत आती है दुर्भाग्य से, तो उसके कितने भयानक परिणाम होंगे, जरा उस बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, नागासाकी नागासाकी Hiroshima की जो बॉम्ब्स थे वो बहुत छोटे बॉम्ब थे, वो करीब पंद्रह किलो टन की तक, दस से बारह पंद्रह किलो टन तक की थी।
जी।
अब जो है हमने जो टेस्ट किए हैं, जो टेस्ट नहीं किया उसके बारे में मैं नहीं कह रहा हूँ, तो टेस्ट किए हैं पचास साठ किलो टन की टेस्ट PAKISTAN हिंदुस्तान दोनों कर चुके हैं। अगर एक ऐसा बॉम्ब दिल्ली में गिरता है या लाहौर में गिरता है तो उसमें दो से चार लाख उसी वक्त मर जाएंगे। इसके बाद और इसका कितना भयानक प्रभाव होगा, इससे कई गुना लोग धीरे धीरे मरेंगे, उसकी पूरी इंफ्रास्ट्रक्चर शहरों की ख़त्म हो जाएंगे। तो ये तो एक भयानक परिस्थिति सिर्फ एक एक बॉम्ब से है।
जी।
अगर 10-15 बॉम्ब की एक्सचेंज होता, समझिए कि साउथ एशिया एक हिसाब से स्टोन एज में पहुंच जाएगा। शायद दक्षिण भारत कुछ हद तक बच जाए और कोई इस तरह से बचेगा नहीं। हो सकता आसाम बच जाए, पर और कुछ इस बचेगा नहीं, हिंदुस्तान PAKISTAN दोनों के बीच में। और सिर्फ इतना ही नहीं, दुनिया के लिए भी एक बहुत बड़ा खतरनाक मामला होगा। आधा ओजोन लेयर गायब हो जाएगा। इसकी जो कहते न्यूक्लियर विंटर जिसके बारे में कहा गया है, तो उसकी नौबत आ जाएगी। तो ये तो दुनिया के लिए, सिर्फ साउथ एशिया के लिए लिए नहीं, बहुत बड़ा खतरनाक स्थिति है। इसीलिए नो फर्स्ट यूज एक रिस्पॉन्सिबल कदम था हिंदुस्तान का। PAKISTAN में इसका रेसिप्रोकेट नहीं किया था, उससे कोई फ़र्क हिंदुस्तान को पड़ता नहीं था, क्योंकि हमारी स्ट्रेटेजिक डेप्थ है, PAKISTAN के पास नहीं है। तो इसीलिए हिंदुस्तान एक जिम्मेदार मुल्क के जो एक करना चाहिए वो किया था कि नो फर्स्ट यूज घोषणा किया था। इससे वापस जाना हिंदुस्तान PAKISTAN दुनिया के लिए बहुत खतरनाक कदम है।
जी, जैसे आप बता रहे थे कि लाहौर और उसका, तो मैं ये भी पढ़ रहा था कि अगर केवल एक ही मुल्क इस्तेमाल करता है परमाणु बम का भी, हम मान लीजिए लाहौर पर, तो लाहौर के साथ दो तमाम और हमारे बॉर्डर इलाके हैं पंजाब के और उसके, तो वो भी इफेक्ट होंगे, मतलब हमारे ही बम से हम हमारे ही आबादी भी प्रभावित होगी।
दोनों तरफ से है कि चाहे वो इस्तेमाल करे, हमारे हम इस्तेमाल करें, दोनों के ऊपर प्रभाव पड़ेगा। तो इसीलिए तो कहते हैं we are divided by history but joined by geography, और यही हमारी परेशानी है दोनों की।
जी, परेशानी है पूरी। तो जैसे आपने बताया भी कि दुनिया के मुल्क जैसे ये एक ट्रीटी एक साइन भी हुई कि, और ये एक सिद्धांत सबने लिया भी कि नो फर्स्ट यूज़, इसके थोड़ा सा इसके विस्तार में बताइए।
नहीं, अमेरिका कभी ये नहीं लिया। अमेरिका का हमेशा एक आक्रामक रुझान रहा है और उसके साथ उन्होंने ऐड भी किया है जिसको कहते हैं मैड मैन थियरी, कि हम अनप्रिडिक्टेबल हमें होना चाहिए, जो पर्रिकर भी कहता है। तो ये तो अमेरिका वॉर बुक से कॉपी कर रहे हैं, ये अपने स्वकीय अपने कुछ सोच के लग रहा नहीं कर रहे हैं। ट्रंप भी कह रहा है, ये भी कह रहे हैं। अमेरिका के आक्रामक रूप न्यूक्लियर नाभिकीय इस्तेमाल अस्त्रों को लेके भी है, ये भी उसको कॉपी करना चाहते हैं। तो एक क्या कहते हैं कि स्ट्रेटेजिक इमेजिनेशन की एक व्यर्थता है कि दूसरों को न्यूक्लियर पॉलिसी भी दूसरों से हम कॉपी करने लगे।
पर हमारी मान्यता जो थी और हम जो बार बार नाम भी लेते हैं दुनिया में, मतलब हम शांति शांति प्रिय मुल्क, और गांधी जी का नाम, भाई MODI जी अब भी सबसे ज़्यादा नाम अभी कहीं लेते हैं तो गांधी जी का लेते हैं।
वो तो अब रहा नहीं, वो तो हम कह रहे हैं।
तो ये जो पूरी पॉलिसी चेंज करके हम क्या केवल एक धमकी की भाषा में, मैं इस उस पे आ रहा हूँ कि क्या ये टैक्टिकल है कि जिस तरह कुछ बयान हम चुनावी सभाओं में या एक किसी बयान में दे देते हैं, जिस तरह से टेंशन्स हमारे बीच चल रही हैं भारत और PAKISTAN, तो क्या इसे हम बयान तक समझें या वाकई में ये कुछ इससे ज़्यादा हो सकता है,
मेरा प्रॉब्लम ये है कि मान लीजिए सिर्फ बयानबाजी है, क्या PAKISTAN के अंदर इसका यही निष्कर्ष पे लोग पहुंचेंगे? अगर वो समझे थे बयानबाजी नहीं है, कुछ हो सकता है, तो उसका ट्रिगर पे उंगली क्या रहेगा कि बहुत शार्प रिएक्ट करें और उससे न्यूक्लियर वॉर शुरू हो जाए। तो बयानबाजी इन मुल्कों को जो एक दूसरे के गोद में बैठे हुए हैं, ऐसा बयानबाजी भी खतरनाक है।
इससे बचना चाहिए। अच्छा, आपने जैसे ट्रिगर की बात की, तो ये ट्रिगर आ, मतलब क्या एक व्यक्ति के हाथ में होता है या एक पूरी एक कैबिनेट कमेटी या जिस तरह की सीसीएस की जो बात थी उस बारे में कुछ बताइए, क्योंकि आप इसके जानकार हैं।
देखिए, थियोरेटिकली तो ट्रिगर प्राइम मिनिस्टर दोनों देशों के उनके हाथ में होनी चाहिए, हकीकत यह है कि नो फर्स्ट यूज से आप मुकर जब जाते हैं तो दूसरा मुल्क अगर फर्स्ट यूज करेगा तो उसके लिए आपको इसको डिसेंट्रलाइज करना पड़ेगा, ये मान के कि एक बॉम्ब से शायद हमारा स्ट्रेटेजिक हेडक्वार्टर्स भी ज़ख्म हो सकता है, उड़ सकता है, उसका कम्युनिकेशन डिस्टर्ब हो सकता है, तो उसका एक डिसेंट्रलाइजेशन भी हो सकता करे। तो PAKISTAN ने किया है, हिंदुस्तान में किया, हमको जानकारी नहीं है, पर एक कॉन्सिक्वेंसेस नो फर्स्ट यूज की ये सब भी है कि न्यूक्लियर ट्रिगर जो है इतना कंट्रोल के अंदर रहता है क्या जब अब नो फर्स्ट यूज से मुकर जाते, ये भी देखने की बात है। तो इसीलिए मैं समझता हूँ नो फर्स्ट यूज स्ट्रेटेजिक एक रिस्ट्रेंट रेजीम जिसे कहते हैं, दोनों मुल्कों पर बैठ के करने की ज़रूरत है, न कि एक दूसरों को धमकी देने की। इसमें हिंदुस्तान PAKISTAN दोनों एक ही जगह पर है इस वक्त, एक दूसरों को धमकियां देते रहे हैं। मैं समझता हूं कि हमारा बड़ा मुल्क होने के नाते हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है। और गांधी जी तो खैर मैं मेरे हिसाब से वो तो सिर्फ नाम के लिए लेते हैं, हम तो इस वक्त शैल we से गोडसे के ज़माने में हैं, बहुतों का जो है गोडसे पे विश्वास ज़्यादा है। हाँ, प्रधानमंत्री ज़रूर गांधी जी के नाम लेते हैं, पर फॉलोअर्स तो आजकल गोडसे की ही पूजा ओपनली करने लगे हैं।
वो गोडसे को आदर्श मानने वाले को मन से माफ़ नहीं करते, पर उन्हें सांसद बनाए रखते हैं और वो संसद में बैठते हैं। खैर, मैं ये पूछ रहा था आपसे कि जो ये समय है जिसमें एक कश्मीर को लेकर इतना बड़ा बदलाव हुआ और उसको लेकर एक तनाव की स्थितियां घाटी में भी और पड़ोसी देश PAKISTAN भी इसमें हस्तक्षेप करने के लिए उतारू आमादा है, और ये सारे जो स्थितियां इस समय बनी हुई हैं, ऐसे उसमें हमारे रक्षा मंत्री जब परमाणु हथियारों को लेकर ये बयान देते हैं तो क्या कश्मीर की स्थिति भी ज़्यादा नाजुक होती है और उसका अंतर्राष्ट्रीयकरण ज़्यादा होता है? क्योंकि इस उससे जो ये स्थितियां हैं पूरा अंतर्राष्ट्रीय समुदाय भी चिंतित होगा, तो क्या हम उसे अपनी कश्मीर को ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीयकरण कर रहे हैं उस विवाद को?
देखिए, कुछ हद तक तो अंतर्राष्ट्रीयकरण हो ही चुका है। अब देख सकते हैं चीन ने इसको सिक्योरिटी काउंसिल में उठाया है, अब ट्रंप दोनों के बीच में मध्यस्थता कर रहे हैं, बीच बचाव कर रहे हैं। तो एक तो अंतर्राष्ट्रीयकरण हमने एक हिसाब से स्वीकार भी कर लिया है ट्रंप से बातचीत करके।
इसके बावजूद कि हम बार बार कह रहे हैं कि द्विपक्षीय है, द्विपक्षीय है।
हाँ, सवाल है कि ये भी है कि आज की जो स्थिति है इसमें कोई ज़बरदस्ती इंटरफेयर करने वाला नहीं है।
जी।
वो कहेंगे आप दोनों देश में बातचीत करिए, पर हम रेफरी है कि हम बीच में आके बीच बचाव करेंगे, जो ट्रंप कह रहे हैं। तो ये हमने कुछ हद तक उन उनका बीच बचाव मान भी रहे हैं। मैं समझता हूँ कश्मीर इसका क्या कह सकते इस खतरे को बढ़ाता है, पर ये खतरा दोनों देशों की जो टेंशन है, जो क्या क्या कह सकते हैं कि सामरिक पॉस्चर्स है, मिलिट्री पॉस्चर्स है, ये ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि इसके दौरान अगर जंग होता है उसका कुछ वजूहात ही चाहिए, कुछ एक्सक्यूज चाहिए कहीं भी। लोग ट्रिगर हैप्पी जब हो जाते हैं, एक छोटा इंसिडेंट से भी जंग हो सकता है। और टू Nuclear weapon पावर्स, दो नाभिकीय शक्ति अगर इस टेंशन के दौरान चलते हैं तो छोटे छोटे चीज़ों के लिए भी नाभिकीय जंग हो सकता है। रूस और अमेरिका के बीच में कई बार होते होते से बचा। आज हमारे पास आर्काइवल मटेरियल है कितने करीब थे दोनों देश कभी कभी बीच पे कि एक जंग न्यूक्लियर एक्सचेंज के लिए। और ये भी है कि हवाई जहाज़ अमेरिका में एक बार उड़ने लगा था जब उसको किसी ने जाके रोका था रनवे पर कि नहीं, गलत सिग्नल है, ये सही नहीं है। तो ये सब परिस्थिति देखते हुए हमें ये नहीं भूलना चाहिए, एक्सीडेंट से जंग होता है और नाभिकीय जंग भी एक्सीडेंट से शुरू हो सकता है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कोई नहीं चाहता था। It was what is called sleep walking into a great war. तो हम दोनों देश भी we can sleep walk into nuclear war. ये एक पॉस्चर्स जो हमारी है, इससे ये खतरा है। मैं इसको समझता हूँ कश्मीर हमारे लिए अलग सवाल ज़रूर है, बट ये जो सवाल है दोनों देशों का अस्तित्व का सवाल है और इसीलिए नाभिकीय अस्त्रों से Nuclear weapons को इस तरह से बात करना एक गैर जिम्मेदारीपन है। और राजनाथ सिंह जी ने जो किया, पहले पर्रिकर जी ने किया, एक हद तक मैं समझता हूँ कि इररिस्पॉन्सिबिलिटी है।
तो मैं इसमें ये पूछना चाह रहा था आपसे कि हाँ, PAKISTAN भी इस पर प्रतिक्रिया दे ही रहा है और उसने वही अस्तित्व वाला अपनी बात भी कुरैशी ने दोहराई भी है। ऐसे में एक नागरिक के तौर पर, चाहे दोनों मुल्क के नागरिक हों, भारत और PAKISTAN या केवल भारत के हम नागरिक, एक सिविल सोसाइटी के तौर पर, एक बौद्धिक के तौर पर, एक पत्रकार के तौर पर, इस स्थिति को आप किस तरह चाहेंगे कि वो नॉर्मलाइज हो? आ, सिविल सोसाइटी क्या भूमिकाएं हो सकती हैं, क्योंकि दोनों मुल्क आक्रामक भाषाएं बोल रहे हैं और आपने कहा एक्सीडेंट, कोई भी एक ज़रा सी गलती किसी की भी बहुत बड़ा विनाश ला सकती है, उसमें क्या भूमिका आम नागरिकों की, भारत के नागरिकों की हो सकती है?
मेरे ख्याल से भारत के नागरिकों को और सिविल सोसाइटी, उनका काम मुख्यतः ये है कि विनाश कितना बड़ा है इस चीज़ों को समझाना इस वक्त, और Nuclear weapons जो एक उसका एक नॉर्मल वेपन्स नहीं है, नॉर्मल जंग नहीं है, इसको समझाना। क्योंकि मैं समझता हूँ ये जो खतरा है ये और किसी भी खतरा से कई गुना ज़्यादा है। तो इसको अहमियत देते हुए मुझे ये कहना चाहिए, आप कश्मीर में लोगों की अलग अलग राय हो सकती है, पर दोनों देशों का अस्तित्व इन एक ही राय होनी चाहिए।
इस पर तो एक ही राय होगी कि ये युद्ध नहीं होना चाहिए।
सो पीस और no first use coming down from nuclear weapons, ये तो सबकी राय होनी चाहिए।
हाँ जी,
और बड़े मुल्क के लिए होने के नाते हमारी जिम्मेदारी नागरिकों को भी ज़्यादा है इसमें।
और जी। तो साथियों, आपने सुना, प्रवीण ने कहा कि नागरिकों की जिम्मेदारी ज़्यादा है और एक बड़े मुल्क के नाते हमारी जिम्मेदारी, सबकी जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये अगर नाभिकीय युद्ध, परमाणु युद्ध अगर होता है तो सिर्फ एक व्यक्ति को या एक कुछ लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, पूरी कायनात को, पूरे दुनिया को नुकसान पहुंचाएगा और इस खित्ते को पूरा बर्बाद कर देगा। तो आज फ़िलहाल बातचीत में इतना ही। देखते रहिए न्यूज़क्लिक। शुक्रिया।